एडवेंचर और एक्सपीरियंसेस मुझे बहुत पसंद है, लेकिन कभी कभार ये एडवेंचर और एक्सपीरियंसेस जो है इनका कोई सेंस नहीं बनता है, कोई लॉजिक नहीं बनता है। जैसे कि आज के two G, three G, four G, five G के ज़माने में पोस्ट कार्ड, मतलब एक नॉर्मल पोस्ट कार्ड लिख के भेजना कितना सेंसिबल काम है, नहीं है ना। लेकिन अगर वो पोस्ट कार्ड दुनिया के सबसे हाईएस्ट पोस्ट ऑफिस से लिखा जाए और घर भेजा जाए तो वो एक एक्सपीरियंस हुआ ना। और वहाँ तक जाने के लिए आपको जो एडवेंचरस राइड करनी पड़े तो और मज़ा डबल है। आज यही करने वाले हैं हम। जा रहे हैं हिक्किम, साथ में कॉमिक, साथ में लांगजा। और बात जब एक्सपीरियंस की हो रही है तो खुद से डीजल भरना भी तो एक एक्सपीरियंस है। वो भी कहाँ पे भैया, world's highest retail outlet, world's highest retail outlet. भैया बीच में आ गए, ये रहा। तो जहाँ तक हमारा ख्याल है ये जाती है रोड वापस, मतलब मनाली साइड में हमें यहीं आना पड़ेगा। और ये जाती है काजा लांगजा कॉमिक, बट यहाँ कहीं भी हिक्किम का नाम नहीं लिखा है। I don't know why bro, जो भी है मेरे ख्याल से तो यही रोड है। चलो केसरी,
राइट ले रहे हैं हम। ये रास्ता है, कच्चा रोड है नहीं, पत्थर गिर रहे हैं अगर।
ये देखो, ये आया, ये आया, ये आया, ये आया, ये आया।
और
और ये बस हमारी किस्मत खराब थी कि बस यहीं आई। थ्री सिक्सटी काम आया भैया यहाँ पे तो।
काम देखना देखना आगे देख
ओ <laughs> भाई इतनी सी निकली है गाड़ी।
क्या हुआ।
अरे वाह Nissan Kicks, वाह। तो Nissan Kicks को शाबाशी देते और रास्तों से जूझते हम पहुंचे विश्व के सबसे ऊंचाई पर स्थित हिक्किम डाकघर में। आपका स्वागत है, हमारा आपका भी। चलिए let's go inside. Julley please remove your shoes.
चोट हो गई, कोई अंदर है ही नहीं। भैया हमें खत लिखना था अपने माता पिता को, लेकिन यहाँ कोई आई नहीं। <laughs> क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है रिंचन छेरिंग।
रिंचन। तो हमें कुछ मिलेगा जिसमें हम लिख के पोस्ट करें?
दस पीस होता है।
दस पीस होते हैं। हाँ तो दस पीस दे दो, हम दस जनों को खत लिख देंगे। बिल्कुल हम यही भेजेंगे, यही भेजेंगे हम।
इसमें दस पीस है और होगा अंदर।
बहुत ही खूबसूरत कार्ड्स हैं।
तो टोटल सेवन पोस्ट मैं कर रहा हूँ और पांच पोस्ट राज कर रहा है। और अभी जो है सब पे स्टाम्प लग के मैं उन्हें पोस्ट में डालूंगा। जो यहाँ शख्स काम कर रहे हैं वो यहाँ पे पैंतीस छत्तीस साल से हैं इस।
गर्म किया इसको, थोड़ा गर्म करना पड़ता है।
तो अब बारी है ये पोस्ट कार्ड को डब्बे में डालने की। डब्बा ये रहा। और I tell you, ये डब्बे में डालने वाला प्रोसेस जो है ना, ये मैं शायद छः सात साल बाद में कर रहा हूँ। लास्ट मैंने ए I P M T के एग्ज़ाम में कुछ करेक्शन करना था मुझे, तब मैंने ये यूज़ किया था, क्योंकि उसमें सिर्फ यही चलता था। यो <laughs> बाय the way एक और चीज़, मैं यहाँ पे जो पोस्टमैन है मैंने उनको पूछा तो उन्होंने बताया कि ये जो गम वगैरह जो भी यूज़ होते हैं चिपकाने के लिए, ये उनको खुद के जेब से खर्च करना पड़ता है और वो पैंतीस साल से करते जा रहे हैं। तो ये मेरी ओर से आपको एक रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे जो रहते हैं पोस्टमैन, उनके लिए आप गोंद या फेविकॉल वगैरह जो है ना, ये लेके आ जाएँ गिफ्ट में, क्योंकि इनका पैसा इनको खुद को देना पड़ता है अपनी जेब से। और कभी कभार दिन में हज़ार से ज़्यादा इनके पास में जो है लोग पोस्ट करने आते हैं। तो भैया प्लीज़ लेके आए। मैं लेके नहीं आया था, मैंने कुछ टिप देने की कोशिश की, वो ली या नहीं ली वो अलग बात है, लेकिन हाँ प्लीज़ लेके आ जाएँ तो अच्छा होगा। हो सांस नहीं आती यहाँ पे इतने दूर। एक और चीज़, हिक्किम सबसे ऊंचा पोलिंग पोस्ट भी है, पोलिंग पोस्ट या पोलिंग बूथ जो भी कह लो वो भी है यहाँ पे। तो प्रॉबेबली यहाँ के लोग जो है वो जब वोट देते हैं तो इंडिया में सबसे ऊंचा पोलिंग बूथ ही हो जाता है। हो सकता है वर्ल्ड का भी सबसे ऊंचा यही हो जहाँ पे पोलिंग होती है। वाह, ये सौभाग्य तो हम नहीं दे सकते कि यहाँ पे आके पोलिंग करें, लेकिन यहाँ पे आके पोस्ट तो आप कर ही सकते हो। चलिए, एक्सपीरियंस हमारा बहुत ज़्यादा। Kick standing tall. By the way मैंने अभी तक किक्स को कहीं भी नीचे से टच नहीं किया है। That's an achievement bro. <laughs> अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस है, उसका भी नतीजा है एक्चुअली। ये देख रहे हो आप, थ्री इडियट्स। बोलो three idiot.
No idiots.
No idiot, three idiots, three
A B C D F H I J
Gagan,
R S T
U W X Y Z.
yo. देखा, पूरी ए बी सी डी सुना दी उन्होंने। Not an idiot साबित कर रहे बंदे। आज सुना A B C D?
A for apple, B for bag, C for cat.
Fail है। क ख गड़ आता है? क ख
K K G N Ch Ch
वाह क्या बात करते हो, ये नर्सरी में पढ़ते, कौन कह सकता है नर्सरी में पढ़ते हैं। बच्चों से बेइज्जती कराने के बाद अब वक्त है हाईएस्ट विलेज ऑफ इंडिया जाने का। तो जी अब मुझे बताओ कि वर्ल्ड्स हाईएस्ट विलेज पे आके आप क्या कर सकते हो? कुछ नहीं है ना, ज़्यादा लॉजिक नहीं बन रहा है ना, लेकिन एक्सपीरियंस तो मिला ना आपको एक एडवेंचरस राइड के बाद में। Nissan Kicks में आपको कहाँ मौका मिलता है? Highest village in the world connected with motorable road. हालांकि ये रोड इतनी भी मोटरेबल नहीं थी, बट मान लेते हैं विलेज कॉमिक। अब मेरा मन था कि Nissan Kicks की ग्राउंड क्लियरेंस और बेहतरीन राइड क्वालिटी का थोड़ा मज़ा लिया जाए। I love Spiti लिखा हुआ है स्ट्रक्चर जो कि कहता है I pledge to say no to plastic bottle water. Actual में एक बहुत ही अच्छी सीख देता है अगर आप देखें तो। यहाँ कुछ लिखा हुआ है, पाँच सौ पानी की बोतल हर रोज़ काजा में, अकेले काजा में जो है गिराई जाती है। इन स्ट्रक्चर्स में बारह सौ बॉटल है और ये स्ट्रक्चर आपसे उम्मीद करता है, ये आपको ये सिखाने की कोशिश करता है कि आपको Spiti जो है वो क्लीन रखना है। Drink filtered water, hashtag I love Spiti. अभी ये जो ट्रिप है हमारी जिस Nissan Kicks के साथ में, यहाँ पे हमने एक बहुत ही अच्छी चीज़ की। इनफैक्ट मैंने ये चीज़ पहले भी एक दो ट्रिप पे की हुई है, वो ये कि मैंने या राज ने एक भी प्लास्टिक की बॉटल ख़रीद के पानी का, मतलब कोई भी प्लास्टिक की बॉटल ख़रीद के पानी नहीं पिया है। इनफैक्ट आप देखते हो यहाँ पे भी कचरा है, बट हमने वो कचरा कैसे नहीं किया वो मैं आपको दिखाता हूँ। जब हम चंडीगढ़ थे तो हमने ये ख़रीदा, ये एक बीस लीटर का पानी का बॉटल है और हमारे पास एक मेटल फ्लास्क है जो थर्मस बोलते हो या जो भी बोलते हो, वो हम फिल करते रहते हैं और हम जो है उसी से सारा पानी जो है पी रहे हैं। अभी ये बॉटल ख़त्म हो जाएगी मनाली पहुंचते पहुंचते, लेकिन मनाली में हम इसको फिर से फिल कर लेंगे थोड़ा बहुत तीन चार लीटर, और चंडीगढ़ में हम ये बॉटल रिटर्न कर देंगे। तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ जो है वो लगती है, सेटिस्फेक्शन मन को मिलता है कि कहीं भी हमने कुछ भी डंप नहीं किया है कचरा। एक और चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, वो थोड़ी देर बाद में बताता हूँ कहीं और जाके। फ़िलहाल क्या आपको पता है कि निसान जो है वो भी एनवायरनमेंट सेव करने में एक बड़ा रोल प्ले करता है। आप सर्च कीजिएगा Nissan Leaf, among the largest selling electric vehicle है निसान लीफ।
हो गया आप।
पर आपको गाड़ी कैसा लगा?
हाँ जी, गाड़ी तो बहुत अच्छा है।
<laughs>
ये पर घूमने जाओ बोलो तो आप दोनों जाने नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। So it's always a good idea कि आप लोकल लोगों को जो है लिफ्ट दें, वो आपको अच्छी अच्छी बातें बता देंगे और आपको और सीखने को मिलेगा। और आ, मुझे तो नहीं लगता लद्दाख और Spiti के किसी भी रीजन में कुछ भी अनसेफ है ऐसे, मतलब लिफ्ट देना और ये सब। हमने इनको अभी लिफ्ट दी और इनको गाड़ी भी बहुत पसंद आई। गाड़ी तो बहुत अच्छा था, आप किब्बर तक छोड़ते तो और मज़ा आता। <laughs>
मतलब उन्होंने हमें इंसिस्ट किया कि हम ना चाहते हुए भी उनके गांव जाएं, उनको छोड़ने।
हाँ, उन्होंने हमें एक जगह बताई क्या कि चिचम चिचम ब्रिज, चिचम ब्रिज।
हाँ, चिचम चिचम ब्रिज।
तो हम देखते हैं, हम हम चिचम ब्रिज भी जाने की सोचते हैं, चिचम ब्रिज। तो किक्स जो अभी पार कर रही है ये है चिचम ब्रिज, और चिचम ब्रिज जो है वो दो हज़ार सत्रह में ही बना है, पुराना नहीं है। और ये मतलब चार हज़ार एक सौ कुछ मीटर की हाइट पे है। तो आप कह सकते हो कि सबसे ऊंचा, मतलब <laughs> हाईएस्ट सस्पेंशन ब्रिज ये कह सकते हो। एक सौ पचास मीटर का इसका ये केबल का स्पैन है। और जब ये ब्रिज नहीं था तो लोग उधर से उस ब्रिज के आगे बहुत पीछे जो एक रास्ता है ऊपर से, वहाँ से जाके इसको क्रॉस किया करते थे। वैसे चिचम ब्रिज क्या, Spiti का हर एक नज़ारा, हर एक विलेज जो है वो एक एक्सपीरियंस है और खूबसूरत है। अब वक्त आ चुका है उस चीज़ का जिसके लिए काफ़ी लोग Spiti आते हैं, और वो करने का जो किक से बेहतर कोई सी एस यू वी शायद नहीं कर सकती है, खराब सड़कों पे ड्राइव। <laughs> अब चीज़ें थोड़ी रॉ रहेगी, यानी कि आगे की वीडियो जो है वो थोड़ी रॉ रहेगी। और ये ध्यान रखना देखते वक्त कि हमने अगले अस्सी किलोमीटर कवर किए दस घंटों में, यानी कि हमारी एवरेज स्पीड बहुत स्लो थी और मैक्सिमम स्पीड जो है वो हम अचीव कर पाएंगे आगे में वो सिर्फ तेईस किलोमीटर पर आवर होगी, यानी कि रोड्स बहुत ख़राब रहेंगी। तो इस वक्त हम लॉसर क्रॉस कर रहे हैं, लॉसर चेक पोस्ट, और आ, हम लोगों को बिल्कुल क्रॉस नहीं करने दिया गया था लॉसर चेक पोस्ट। उसके बाद में काफ़ी उनसे बात करने के बाद में हमने एक इंडेमिटी कह दो या अंडरटेकिंग कह दो वो लिखी, और हमने ये कहा कि जो भी रिस्क इन्वॉल्व है कुंजुम जाना या कुंजुम क्रॉस करने में, वो हम हम और हम ये <laughs> हम दोनों जो we the people जो है वो बियर करेंगे, चाहे हम फंस जाएं चाहे हम जो भी हो जाए, वो हमारे रिस्क है।
हम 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 we we the people
तब उन्होंने हमें जाने दिया, एक प्रॉपर लेटर लिखवा के उन्होंने साइन वाइन करवाया उनसे, उसके बाद हमें छोड़ा है। Let's see risk कैसी है। आखिरकार स्टोरी, आखिरकार बात इस वीडियो में पूरी एक्सपीरियंस और एडवेंचर्स की हो रही है। पीछे चांद बहुत अच्छा लग रहा है, एक सेकंड में दिखाता हूँ आपको, रियर व्यू मिरर में दिखाता हूँ मैं आपको, अगर देख पा रहे हो तो। And objects behind the mirror are more beautiful than they appear. तो अभी अभी Nissan Kicks ने जो है एक वार्निंग दी है रिस्क ऑफ ब्लैक आइस, और ये वार्निंग लो टेम्परेचर्स में आती है जो पहली बार देखने को मिली मुझे। प्लस आप ये देखिए, पहली बार साढ़े छः बजे के आसपास टेम्परेचर तीन डिग्री सेंटीग्रेड दिखा रहा है और ये बार बार झपक रहा है। अभी तो माइनस में जाएगा boss. It's zero degree bro, almost Kunzum pass पहुंच रहे हैं हम।
जो ये कर रहे हैं।
हाँ, टेम्परेचर जो है ज़ीरो डिग्री पे फ्लैश कर रहा है। फ्लैश इसलिए कर रहा है क्योंकि वो ब्लैक आइस की वार्निंग जो दिखाता है। तो रात के सवा सात हो रहे हैं शाम के, और हम पहुंच चुके हैं कुंजुम टॉप। उधर चांद निकल रहा है ऊपर, आप देख पा रहे हो। और सामने एक जगह कोई अलाव सा जल रहा है आग से, पता नहीं क्या है, बट यहाँ लिखा है कुंजुम पास टॉप कुल्लू मनाली। यहाँ से कुल्लू है एक सौ अड़सठ, मनाली है एक सौ सत्ताईस। बाकी ये है जी कहानी इस रास्ते का सबसे ऊंचा पॉइंट चार हज़ार पाँच सौ नब्बे मीटर आ, ये टॉप है इसका। बर्फ़ जम रखी है, हम हाथ देना नहीं चाहते हैं बर्फ़ में। आप देख सकते हैं यहाँ बर्फ़ बर्फ़ जम रखी है। Nice, very nice. एक दो फोटोज़ खींचने की कोशिश करते हैं। एक्चुअली जो कैमरा है जी सेवन एक्स उसकी बैटरी लो गई, हमने अभी ध्यान दिया, तो let's see कि फ़ोटो आ पाती है नहीं आ पाती है। कुंजुम पास पहुँचे जो पहुँचे, गाड़ी का टेम्परेचर दिखाता हूँ मैं आपको, माइनस वन। हाँ जी, तो बाटल तक हमारी चिंता का बड़ा कारण जो है वो है यहाँ पे बना एक नाला टाइप का स्ट्रक्चर। एक्चुअली नाला तो फिर भी ठीक है, लेकिन ये देखो इतने बड़े बड़े खड्डे जो हो रखे ना, तो यहाँ प्रॉब्लम ये आती है कि गाड़ी का मोमेंटम आप तेज़ नहीं रख सकते क्योंकि गाड़ी जाके किसी पत्थर पर लग सकता है, नीचे का ऑयल सम्प वगैरह, और तेज़ अगर नहीं रखो तो गाड़ी चढ़ती नहीं है, तो मिक्स बैलेंस बना के चलना पड़ता है। और आगे कुछ नहीं दिख रहा है हमें। <laughs> आप दिखाए हमें। और ये ये पानी जम गया ना हल्का हल्का।
हाँ, बर्फ पड़ेगी।
फाइनली हम लोग Chandrataal lake पहुंच गए हैं और I am sure आप कुछ देख नहीं पा रहे होंगे यहाँ पे, लेकिन मैं यहाँ फोटो डाल दूंगा लॉन्ग एक्सपोजर पे जो हम लोग लेंगे वो। और Chandrataal lake आने का प्लान नहीं था, हमारा प्लान था बाटल रुकने का, और उसके बाद में हम लोग वापस यूँ ही सोच रहे थे कि इस मॉर्निंग में आएंगे, बट हमने सोचा कि चलो देखते हैं Chandrataal lake पे क्या है। और यहाँ से लगभग दो किलोमीटर दूर कैंप लग रखे हैं, बट वो बहुत ओवर प्राइस है तो हम रुके नहीं। बट एक्सपीरियंस और एडवेंचर ही करना था तो हम रात को यहाँ आ गए और हमने देख लिए लेक। नो डाउट दिन को काफ़ी खूबसूरत लगती है, बट हमने अभी रात में देख ली है, तो हम सोच रहे हैं वापस रिटर्न करने का टुवर्ड्स मनाली। Let's see अगर कुछ और एडवेंचर्स होता है तो मिलते हैं। तो हम जो है लगभग एक किलोमीटर दूर आ गए और आप देख रहे हो ये हट वगैरह बन रखी है, इससे आगे आप गाड़ी नहीं ला सकते हो, तो हमने गाड़ी यहीं पार्क की। अगर आप देखो तो ये गाड़ी हमारी खड़ी है यहाँ पे। लेकिन एक चीज़ जो हमने अभी अभी पढ़ी, हम एक्चुअली सिर्फ ये बोर्ड देख के आए थे, आ, मतलब ये बोर्ड दिखा था हमें, लेकिन अभी अभी हमने एक और बोर्ड पढ़ा, वो ये, जिसमें काफ़ी सारे डूट्स एंड डोंट्स लिखे हैं और उसमें एक डोंट्स लिखा हुआ है कि driving after the sunset is strictly prohibited in area and do not enter the protected area after the sunset. तो हमें ये नहीं पता अभी कि प्रोटेक्टेड एरिया कौन सा है और क्या हैजार्ड उधर जाने के, बट ये एडवाइजेबल है मेरी तरफ से कि अगर आप यहाँ आ रहे हैं तो सनसेट के बाद ना आए। हाँ, वैसे हमें ये पता था कि यहाँ कैंप्स हैं, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन हमारी गलत थी। लेक के तीन किलोमीटर दूर ही है कैंप्स जितने भी है।
गाड़ी में देखो फॉक्स ही जम गई और पूरी गाड़ी गंदी हो रही है बढ़िया से। <laughs> और अब हमें डेफिनेटली फील नहीं हो रहा है, लेकिन हमें वाटर की कमी है, पानी की, तो हमें पानी पीने की ज़रूरत है। हमारा पानी का can. By the way एक और चीज़, हम जितने इतने भी दिन ट्रैवल किया है हमने सारा कचरा जो है इसमें इकट्ठा किया है, हमारा जितना भी कचरा हुआ था। ओके, ये देखो, ये सारा कचरा हमने जो है यहाँ इकट्ठा किया है। और इवन Spiti में भी कई जगह लिखा हुआ है कि अपने जो है कचरा वगैरह सब अपने साथ ले जाएं। यहाँ पे भी जो मैंने दूसरा बोर्ड अभी पढ़ा है ना, उसमें भी लिखा हुआ है कि कचरा वगैरह जो है वो सब अपने साथ ले जाएँ। हालांकि ये वन टाइम प्लास्टिक या सिंगल यूज़ प्लास्टिक अभी बैन है या क्या है वो मुझे नहीं पता, बट मुझे यही मिली शिमला में, तो मैंने यही ले ली। तो एटलीस्ट कचरा तो नहीं करूँगा मैं, सारा कचरा मैं जो है चंडीगढ़ या कहीं जाके प्रॉपर जो वेस्ट होते हैं वहाँ पे जाके डंप करूँगा। माइनस एक डिग्री टेम्परेचर, हम वाटर क्रॉसिंग क्रॉस कर रहे हैं Nissan Kicks पे पूरा भरोसा करते हुए। <laughs> हटाना ही पड़ेगा इसको, हटाना ही पड़ेगा। जूते पहने हुए। सुबह के पाँच बज के पंद्रह मिनट हुई है। मैं हूँ इस वक्त रोहतांग पास पे और बहुत ही कमाल की ड्राइव जो है वो हम करके आए हैं। मतलब सड़क थी नहीं भाई, और बहुत बड़े बड़े पत्थर, बट Nissan Kicks जो है उसकी राइड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। कंटिन्यूसली ड्राइव करते रहे और कहीं टच भी नहीं हुई। बट रोहतांग पास जो है वो मुझे सनसेट आपको दिखाने का, सनराइज़ आपको दिखाने का मन कर रहा था, लेकिन मैं नहीं दिखाऊंगा क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है और फिर नीचे उतरने में काफ़ी परेशानी होगी। लगभग पचास किलोमीटर नीचे उतरना है हमें। और Spiti के बाद में रोहतांग पास बहुत ही बुरा लगता है, एकदम सैड फीलिंग आती है क्योंकि यहाँ पे ये जो बर्फ़ है पूरी काली हो जाती है, लोग जो है गंदा कर देते हैं बर्फ़ को, और बहुत ही ज़्यादा मतलब छोटे मोटे ढाबे देखो गंदगी पड़ी है अभी भी यहाँ पे। तो ये फीलिंग जो है ये बहुत ही बुरी लगेगी, तो इससे बेटर है सीधा नीचे उतर जाते हैं। Spiti खूबसूरत है, बेहद खूबसूरत है। ये रास्ता जो हमने किया है मनाली साइड से एग्जिट करने वाला, ये सितंबर एंड में ऑलमोस्ट बंद हो जाता है। इनफैक्ट हमारे आने से कुछ वक्त पहले ही जो है स्नोफॉल हो गई थी और बंद हो गया था ऑलमोस्ट। तो शायद हम उन कुछ आखिरी लोगों में से है जो कि अपने रिस्क पे क्रॉस कर रहे थे और क्रॉस कर पाए। Obviously the big reason was a trust on Kicks. Kicks जो है बहुत ही बेहतरीन परफॉर्म कर रही थी और thank you Nissan का भी जिन्होंने हम पे ट्रस्ट किया और किक्स जो है वो इस ट्रिप के लिए दी। खैर, एक रिक्वेस्ट आप लोगों से जाते जाते मैं करना चाहता हूँ, वो ये कि आप भी जब घूमने जाएं, चाहे कहीं पे भी जाएं, तो उस जगह को थोड़ा साफ़ रखने में अपना योगदान दें। और उम्मीद है कि आपको वीडियोस पसंद आई होगी, ये खूबसूरत नज़ारे पसंद आए होंगे। मिलते हैं कभी किसी और GhumakkadGagan वाली रोड ट्रिप पे। Bye bye.